इंडसेज और फ्रेंड्स वर्ली टीवी की तरफ से आप सब का स्वागत दोस्तों कैसे की मैं आपको हमेशा ले चलता हूं बॉलिवर्ड आज की डेट के अंदर जी हां बहुत ही खूब सूरत फैमिली ड्रामा फैमिली प्ले आया है आए आज करते हैं उनकी स्टार कास्प के की है और आपकी पूरी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई ड्रेक्टर ने अक्टर ने बहुत ही दिल से काम किया है और मैं ये भी कहूंगा कि कहीं भी किसी सीम में ऐसा नहीं लगा कि किसी भी एक्टर ने किसी भी करेक्टर ने ओवर एक्टिंग किया हो या किसी भी करेक्टर अगर ने कुछ ऐसा नहीं वैसा करना चाहिए था कुछ भी कहीं भी कोई भी कमी नहीं है और बहुत सारे अच्छे-च्छे एंगल्स इसके लिए आप बहुत ही बहुत ही मुबारक के हकदार है और मैं आपसे ये भी पूछना चाहूंगा कि आपने बहुत सारी आपने बहुत सारे इंटर्व्यूज दी होंगी बट आफ्टर रिलीजिंग, क्या फिल हो रहा है, क्या रेक्शन है आपका, हाओ या फिलिंग नाओ, कि वट्स इडिफरेंस ब्विन बिफोर और अफ्टर? मतलब अब आपसे बात करने में फरग ये लग रहा है कि जब हमने जादा तर पहले इंटर्व्यू दिये थे तब सिर्फ ट्रेलर तक रिलीस हुआ था और जो हमसे बाते हो रही थी वो ट्रेलर के मुतालग हो रहे थी और अब एक ऐसे इंसान से में इंटर्व्यू कर रहे ह है उनको स्टोरी बता है परफॉर्मेंस बता है तो आपने देखा है आप जेनुवनली पसंद कर रहे तो हमें भी फील हो रहा है कि हां हो रहा है पहले एक टेंटिटिवनिस थी इंटर्व्यूर को भी ने बता था था मैं क्या पूच रहा हूं एक बाद के तहट लग रहा कि आप एक इंटर्वी भी दे रहें लेकिन एक व्यूवर से भी बात कर रहे हैं तो वो मुझे काफी अच्छा लग रहा है कि शो के बाद इंटर्वी देने में शायद जाधा मजा है कि अगर शो पसंद भी आया है और फिर आम इंटर्वी दे रहे हैं विवाल जी आपने इसके बीच में कैसे फैंली का छोटा बेटा होता है और उसी तरीके से आपने अक्त किया और आपका सीन जिसके बीच में आपको स्मझा रही है कि सारे बच्चे सेम होते हैं सारे बच्चे एक्वल होते हैं मा के लिए तो यह चीज और वह सीन में जो आपके क्या होई आपका फेवरेट सीन जो आपको सबसे जाद अच्छा लगाओ इंग फेवरेट सीन आइशा के साथ एक है जो इसको स्वाइद नहीं कि ऐसा सकता है करना चाहिए क्या वह एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग वक्त आता है हमारे कहानी में और एक बहुत ही अनुका और बहुत ही खुबशूरत सीन है मा और बेटे के पीछ जब दोनों थोड़े से इमोशनल हो चुके हैं और कई सारे आशू भी बहते हैं उस सीन में अब देखिए गा उससे मैं स्पोईल नहीं करना चाहूंगा वह बहुत ही खुबशूरत सीन है लेकिन वो मेरे ख्याल से एप आपका वो एक्सप्रेशन और आपका वो वेटिंग टाइम सो परफेक्टली एक्ट आशाजी और विवान जी आप दोनों का कौन सा फीवर्ट सीन है जी पूरी सीरीज के बीच में मेरा सीन मज़े विवान के साथ अफॉर्स ये सीन मुझे करते वक्त बहुत अच्छा लगा था और बहुत सारे हालाथ थे शूत पर जो अब हम बयान नहीं कर सकते बट उन हालाथ चे बीच में ये परफॉर्मेंस लाना हम हम इं जानते हैं कि क्या चैलेंजे थे हमारे का वो मुझे करते समय अच्छा लगा और I think Sunil Sena जी के साथ जो तरे लोग जी बनते उनके साथ जितने मेरे छोटे-छोटे कर्स थे वो भी मुझे करने में काफी मुझाया तो बिल्कुल एक बहुत खुबसूरत सीन है जो मेरा फेवरिट मन परसंट सीन है वो जिसमें आईश संदेस्टेंडिंग होती है Sunil Sena जी को लेकर के और the way Aisha and Shiv and Plavita have played that scene, मेरे तो आसुब हैने लग गया जब मैं देखना था बहुत ही अच्छी आपकी वेब सीरीस के अंदर सबसे अची बात है कि ये करोना के एकदम इमेजेटली बात में बनी है और पूरा का पूरा फील आ जाता है तो मिस कौन सी अरिजिनालिटी है वो नजर आ रही है कहीं भी ओवर नहीं है और वस चीज़ के बीच में आपको COVID की सिचुएशन में आपने जब सारी की सारी acting की या सारा सारा सेट के ऊपर आपको कोई issues आया कोई प्रॉब्लम आया या कौन सी बातें आप हमार अरिके बस इतना था कि सब फैमिलीज ने इस्पेशली इंडिया में इतना दुख इतनी ट्राजडी इंडिया में हुई है हमारे आस पास मेरी खुद की फैमिली में मैं हस्बन वास्ट अच अगो वो बचे है और मैं ही जानती हूं कैसे बचे हैं COVID में उनके बगल वाले बे बहुत बड़ा फैन हूं उनकी एक्टिंगा मैं बहुत बड़ा दिवाना हूं और ये उनको प्लीज कहिएगा तो I think हमने इतना क्लोसली देखा है और हर इंडियन फैमिली ने किसी ने भाइक हो या किसी ने बाप किसी ने बेटा मतलब मैं एक साल पहले का जब सोचती हूं तो मेरी रू काम जाती है कि कितना कुछ जहला है तो अगर आप हमारे शो में हलका सा एक जिकर भी करते हैं एक कोविट से निकल यह एक ट्राजड़ी कि तो एवरी बड़ी इंडिस कंट्री विल रिलेट आपके साथ नहीं हुआ तो आपके पड़ोसी या आपकी मौसी आपके कजन कहीं ना कहीं वहाथसा हुआ है तो जब यह बात शो में आती है तो इस यह बात पांच साल पहली की नह है अपने जो पहपाल के अंदर शूटिंग की है जो सेट के अंदर को इखटी मिल बाते कोई कोई के सिच्वेशन में भी बहुत डरव लगता कि क्या हो रहा है कौन सेट पे आ रहा है कौन सेट से जा रहा है लिवान को बुकार आ गया था एक राध हम सब उससे दूर-दू थाग रहे थे, हमने का टेस्ट करा हो, हम नहीं करते तिरे साथ चुटिंग, और फंड भॉपाल में, और लड़का हमारा मतलब एक दो बजे शुट, I'm fine, I'm fine, I'm fine, मतलब what a spot, और वो शुटिंग कर रहा, हमने का, तुम तो fine हो, हम कल fine होंगे के नहीं, हमें नहीं पता, तो अभी थोड़ा दूर, ये अच्छी किसमत ही है, कि हमारा शुट खतम हुआ, थर्ड वेव के ठीक पहले, या, ना, बाद टो वीक्स बिफोर थर्ड वेव, ये थे थे जैसी हम भौपाल से वापस घरा है, तो घर में बंध, हम नहीं निकल सकते हैं, क्यूंकि फिर उस स्थिति की गंबीरता हमको समझ में आए, कि कितना बुरा हाल हो रहा है, और होने जा रहा है, और खासकार कि first week of jan, second week of jan, उसके बाद थोड़ा सा बहतर होने लग गया, अभी उपरवाले के क्रिपा से अभी थोड़ा सा बहतर है, लेकिन जरूर, end of the year, जैसे हमने शूट खतम किया, तो third wave तुरांट चुरू हो गया, उसी टाइम पर, तो वो उसने हम सब को बहुत ही भाइबीत कर दिया, it was very scary, it was very, and we really got out by, you know, कावत है, by our tail feathers, जैसे कहते हैं, कि हमा शूट जरूर रुख जाता है, उसके बड़ से, विवाजी मैं ये जरूर कहूंगा, मैं आपके फादर साब का, निसीरुदीन श्री का बहुत बड़ा फैन हूँ, और आपकी acting देखने के बाद, आपकी acting के भी हम दिवाले हो गए हैं, definitely you are doing very very well, and पूरा आपने जो भी इस करेक्टर के बीच में निभाया, दिल से निभाया, and want to say you are the best, and एक चीज़ मैं जरूर कहूंगा, कि इंड़सेज और फ्रेंड्स वर्ल टीवी की तरफ से, Z5 Global का भी बहुत बहुत शुकरिया, जिनके कारण आज आपके साथ मुलाकात हुई, and आप कप ऑस्टेली आएंगे और अपने वियर्स को क्या कहना चाहते हैं, और इंड़सेज और फ्रेंड्स वर्ल टीवी के दर से, हम आपसे ये प्रामिस करते हैं, कि हम अपने फ्रेंड्स और फैमिली फ्रेंड्स को जरूर ये पकड़ पकड़ के दिखाएंगे, and that is a reality, because ये बहुत ही अच्छा फैमिल अच्छा डिफरेंट तरीके के मुविस आ रही हैं, लेकिन ये एकदम से फैमिली है, कठे बैठके देखेगा, और सब एज ग्रूप के लिए है, and this is their reality, and we promise you, we will push the people, we will tell the people, this is the best one, and this is the best one. जी, बस के प्लीज देखे हैं, हमने बहुत महनत की है, और महनत तो खर सब करते हैं, और सभी बोलते हैं, but I think हमें मज़ा आया है, और अगर वो मज़ा थोड़ा सा भी स्क्रीन पर दिख रहा है, तो आपको देखने में मज़ा आएगा, जरूर, और भारत के बाहर जो हमारे दर्शक हैं, जो एनराइज हैं, उनको जरूर बड़ा मज़ा आएगा क्यूंकि उनके लिए ऐसा होगा कि वो जो आठ एपिसोड के लिए वो वापस घर चले जाएंगे, ऐसे लगए कि वो बापस अपने परिवार के पास हिंदुस्तान में आ गए हैं, और अपने परिवा जो अंतरवराश्ट्री हैं, उनको तो जरूर बहुत मज़ा आएगा क्यूंकि उनको ऐसा लाइगा कि वो वापस घर आ गए है, जी, अब मैं तो यही कहूंगा कि आपको ऑस्टेलिया आएं और ऑस्टेलिया में शूट करें, और इंड़सेज एंट फ्रेंड वर्ड टीव आपका बहुत बहुत शुक्रिया और यही के साथ मैं इंड़सेज एंड फ्रेंड वर्ड टीवी की तरफ से इजात लेता हूं, मिलते हैं बहुत जल्द एंट इंटजार रहेगा आप सबका और आपनी पूरी टीम को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुपकामनाई, चूंग थार्प आपकामनाई, पूरी स्टार्कास के साथ, आईशा जी एंड़वान के साथ, इसी की तरीके से मैं आपके लिए लेकर आता रहूंगा कुछ बॉलिवूट की खटी मिठी मसालेदार बातें, इसी की साथ मैं इजात लेता हूं, मैं आपका प्रभरुतिवारी जालेजिसे नहीं नहीं आफटेशिस जय्हें चेटने सुछेशी को जीषाओी सिर्फलेशी उपूजने मुटने जालेशारीज हैंटूच्छूछूद नहीं जालेशी टिजने हैं. 55,000 कोपीं सुर्फैश बन्ठलीछ, 220,000 सुर्फज़ जाहरें. कर दहूंब跟你 अहले हैं